हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? तो नेक्स्ट स्टार्ट कर रहे हैं। लास्ट सब क्लास में हमने क्या किया था, डायमेट्रिक फॉर्म की थी और उस पर बेस्ड क्वेश्चंस किए थे। आज हम लास्ट टॉपिक करने वाले हैं सर्कल चैप्टर का, और लास्ट कुछ क्वेश्चंस एक या दो बस, ठीक है। उसके बाद सर्कल आपका क्या होगा, कंप्लीट होगा। तो एक बार मैं जस्ट आपको बता दूं कि कौन-कौन सी फॉर्म हमने अभी तक की है, कौन-कौन सी टाइप की इक्वेशन हमने सर्कल की अभी तक पढ़ी है। तो सबसे पहले आपने पढ़ी थी standard equation of a circle. Standard form जो थी मेरी वो क्या थी भाई, सिंपली कि अगर एक सर्कल है जिसका सेंटर एच कॉमा के है और रेडियस अगर आर है तो मैं उसको कैसे लिख सकता हूँ, तो उसको मैं सिंपली लिख सकता हूँ x minus h whole square plus y minus k whole square is equal to r square. ये क्या थी मेरी स्टैंडर्ड फॉर्म थी। इसी को अगर मैं सिंप्लीफाई कर दूं, इसी को क्या कर दूं मैं सिंप्लीफाई कर दूं, यानी ये फॉर्मूले जो है एक्सपेंड कर दूं a minus b whole square के फॉर्मूले और स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख दूं इसको, तो जो सेकंड फॉर्म बन के आती है वो मेरी आती है कौन सी, जनरल फॉर्म। कौन सी फॉर्म बन के आती है भाई, general form, and that is your x square plus y square minus two h x minus two k y and plus c whole equal to zero. ये क्या थी मेरी जनरल फॉर्म थी इक्वेशन ऑफ सर्कल की। Again h and k are the centre of the circle. C क्या है, सी एक कांस्टेंट है जिसकी वैल्यू क्या होती है, c is equal to h square plus k square minus r square. और यहीं से अगर मेरे पास सेंटर हो और ये कॉफिशिएंट हो तो मैं आर की वैल्यू निकाल सकता था, ठीक है। यहीं से हमने आर का फॉर्मूला भी निकाला था। And the third form is your diameter form. Diameter form जो हमने लास्ट क्लास में पढ़ी थी कि आपके पास एक सर्कल है और उस सर्कल के एक डायमीटर के एंड पॉइंट्स अगर मुझे गिवन है, सर्कल के डायमीटर के एंड पॉइंट गिवन है अगर, let be x one y one comma x two y two, then the equation of the circle is x minus x one x minus x two plus y minus y one into y minus y two whole equal to zero. This is your diameter form. तीन होगी। और आज हम लास्ट जो बात करने वाले हैं that is your parametric form की। ये तीन चीज़ें हमने पढ़ी थी, आपकी एनसीईआरटी हमने सिर्फ इसी के बेसिस पे सॉल्व कर ली थी, ठीक है। फिर एलिमेंट के क्वेश्चंस के इसके बेसिस पे, ठीक है, वो सारे क्वेश्चन आप इससे भी कर सकते थे, लेकिन अगर हमें जनरल फॉर्म का पता है तो मैं इससे भी कर सकता हूँ। यानी ये दोनों फॉर्म एक ही बात है। जो क्वेश्चन आप इस फॉर्म से कर सकते हो वो सारे इससे भी कर सकते हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जो इससे कर सकते हो वो सारे क्वेश्चन इससे भी कर सकते हो, ठीक है। देन डायमीटर फॉर्म, मैंने ये बताया था कि ये फॉर्म सिर्फ हम पढ़ने के लिए पढ़ रहे हैं कि मुझे पता होना चाहिए डायमीटर फॉर्म भी होती है सर्कल की इक्वेशन की, अदरवाइज ये वाले क्वेश्चन भी आप इन दोनों से कर सकते हो, ठीक है। तो मतलब इन तीनों में से कोई एक चीज़ आपको पता है तो आप सारे क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। And the next and the last one is parametric form, ठीक है। तो इस parametric form में क्या होता है उसकी बात करता हूँ। इनिशियली मैं एक सर्कल लेता हूँ जिसका सेंटर क्या होगा, और सॉरी जिसका सेंटर क्या होगा, ओरिजिन होगा। तो let be this is your circle, ठीक है। तो क्या पढ़ रहे हैं हम, लास्ट the parametric form. उसके लिए मैंने एक सर्कल लिया जिसका सेंटर क्या है, ज़ीरो ज़ीरो। अब अगर मैं बात करूं कि कोई भी इक्वेशन, जैसे मैंने स्टैंडर्ड की बात की, जनरल की बात की, ये क्या है, यहाँ पे मैं बार बार बात कर रहा हूँ कि X and Y are the general points, X and Y are the general points, ठीक है। वो जनरल पॉइंट क्या होते हैं कि अगर मुझे इस सर्कल की इक्वेशन निकालनी है तो इस सर्कल पे कहीं पे भी एक पॉइंट ले लो आप, वो पॉइंट क्या होगा मेरा, that is your general point. यानी कि एक्स वाई जो है ना, ये कहीं पे भी हो सकता है इस सर्कल पे, और इसी की वैल्यू मुझे बतानी होती है, इसी की वैल्यू मुझे निकालनी होती है एक्चुअली में, क्योंकि एक्स और वाई की जगह मान लो यहाँ पे मैंने इस सर्कल की इक्वेशन लिखी, यहाँ पे मैंने कोई पॉइंट लिखा वन कॉमा टू, इसका मतलब अगर ये इस सर्कल की इक्वेशन है तो एक्स और वाई की जगह अगर मैं वन टू पुट करूँगा तो ये इसको क्या कर देगा, सेटिस्फाई करेगा, ये हम सब जानते हैं। तो बस पैरामीट्रिक या पैरामीटर हमने पहले भी पढ़ा होगा, ठीक है। एक नया पैरामीटर इंट्रोड्यूस करते हैं हम, जिससे कि मैं इस इक्वेशन को बता सकता हूँ। तो वो पैरामीटर क्या होगा, ध्यान से देखो। This is origin, centre of the circle, ये मेरा सर्कल है। तो अगर मैं सेंटर से एक लाइन ऑन द सर्कल पे किसी पॉइंट से ज्वाइन करता हूँ तो वो क्या होती है, that is your radius of the circle, yes और नो। और मैं अगर ये बोल दूँ this is your positive direction of X axis है, अगर ये इसके साथ जो एंगल है वो थीटा बनाती है, ये इसके साथ एंगल क्या बनाती है, थीटा बनाती है, तो आपसे let be this is general point X comma Y, मैं इसके कोऑर्डिनेट आपसे पूछूं तो क्या आप मुझे इसके कोऑर्डिनेट बता पाओगे? जी बिल्कुल बता पाएंगे। कैसे? बिल्कुल आसान है। देखो यहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दूं तो अगर मैं ध्यान से देखूं, इसको थोड़ा बड़ा बनाऊं मैं, तो ये कुछ ऐसे हो गया है। ये मेरा आर है, ये परपेंडिकुलर है जो मैंने ड्रॉ किया यहाँ पे, this is and this angle is theta. तो मुझसे पूछा गया है क्या मैं ये लेंथ बता सकता हूँ? ये लेंथ का मतलब क्या है, सेंटर से आप यहाँ जा रहे हो, इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट बताने हैं, इसका मतलब this is your X, yes और no, and this is your Y coordinate. तो मैं आपसे पूछूं इस एक्स की वैल्यू क्या होगी, तो ट्रिग्नोमेट्री आपने अच्छे से पढ़ी होगी, दिस इज आर, ये थीटा है, this become R cos theta, yes और नो, बिल्कुल सही है, आता है, सिंपल सी चीज़ें, ठीक है। नहीं आता तो सिर्फ इतना देख लो, ये एक्स है, थीटा के साथ क्या होता है, base, base divide by R क्या है, हाइपोटेनस क्या होता है, that is your cos theta. इसका मतलब एक्स किसके इक्वल होगा, आर कॉस थीटा के। सेम एज इट इज अगर मैं वाई की बात करूं तो वो वाई क्या होगा, तो सिंपली अगर ये वाई है तो this is your Y divide by R, perpendicular divide by hypotenuse क्या होता है, that is your sine theta. इसका मतलब वाई क्या हो जाएगा, आर उधर चला है, Y is equal to R sine theta.
तो अगर मेरे पास एक सर्कल है, उसकी रेडियस मुझे पता है और मैं किसी एंगल पे positive direction of x x axis के साथ मैंने कोई एंगल बताया और फिर मैंने आपसे पूछा कि ये पॉइंट क्या होगा, तो उसको बताने का तरीका क्या होगा? एक तो ये तरीके हमने पढ़े हुए हैं, या फिर दूसरा तरीका ये होगा कि एक्स और वाई कोऑर्डिनेट क्या होंगे मेरे, that is simply r cos theta comma r sine theta, where use theta as your parameter. वो मेरा थीटा क्या होगा, मेरा पैरामीटर होगा। चीज़ें क्लियर हुई, ठीक है। This is your parametric form, that's it. तो अब यहाँ पे आप कोई भी पॉइंट ले लो इस सर्कल पे, मान लो जैसे मैंने इसको एक्स वाई बोला था, ये पॉइंट निकालना है मुझे, ये पॉइंट क्या होगा, ठीक है, या फिर ये यहाँ पॉइंट दिया हुआ है, ये निकालना होगा तो क्या होगा, क्या आप इस थीटा की हेल्प से निकाल सकते हो? जी बिल्कुल निकाल सकते हैं। अगर मैंने बोला ये चीज़ें हटा दूँ, ये चीज़ समझ में आ गई parametric form क्या है, चलो उधर कर देता हूँ, जस्ट अ मिनट। ये चीज़ हम पहले पढ़ चुके हैं तो मैं हटा देता हूँ। देखो आप ध्यान से, सेम सर्कल है और मैं मान लो कहीं पे भी कोई भी, this is your origin zero comma zero, ये मेरा पॉइंट है, लेट बी इट, ठीक है। और मैं आपसे पूछता हूँ क्या आप इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट बढ़ा सकते हो, तो बिल्कुल सही है। तो जैसे मैंने यहाँ निकाला एज इट इज हो जाएगा, this point is r cos theta comma r sine theta. अब कुछ बच्चे बोले वहाँ में हम थीटा बोल रहे थे, यहीं थीटा बोलते, इस थीटा की वैल्यू चेंज होगी ना, दिस इज योर पैरामीटर। तो इसके लिए थीटा इतना ही था, मान लो थर्टी था, बट इसके लिए एंगल ये इतना हो जाएगा। तो let be this angle is मान लो थ्री थर्टी डिग्री मैंने बोल दिया, फोर्थ क्वाड्रेंट में चला गया यहाँ से। अब ध्यान रखना, अब मेरा एंगल कहाँ से कहाँ से, थीटा की वैल्यू कहाँ से होगी, देखो जीरो से स्टार्ट हो रही है कहाँ तक जा रही है, टू पाई तक। It means your theta is lie in between zero and two pi. मेरा थीटा जो है जीरो से टू पाई के बीच में लाई करेगा, ये चीज़ ध्यान रखना, ठीक है। एक का इक्वल हटा सकते हो क्योंकि जीरो टू पाई एक ही बात होती है, ठीक है। तो थीटा कहाँ जीरो से स्टार्ट होके अप टू टू पाई तक जाएगा, ठीक है। तो अब इसके लिए मान लो मैंने ये एंगल बोला कि this is your three thirty degree और रेडियस मान लो इसकी फाइव है, तो what is the coordinate of this point? देखो फोर्थ क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है, फोर्थ क्वाड्रेंट में एक्स होता है पॉजिटिव, वाई होता है नेगेटिव, चेक करके देखो, this become your r cos three thirty और ये हो जाएगा r means radius is five, तो एक्स कोऑर्डिनेट क्या होगा इसका, डायरेक्ट लिख दूँ ना, एक्स इज इक्वल टू क्या होगा आर कॉस थीटा, वहां भी मैंने लिख दिया था r is five cos theta is three thirty. As it is मेरा वाई क्या होगा, y simply y five cos, sorry this is not cos, this is sine three thirty degree, yes और no, y is r sine theta, दोनों की वैल्यू आ गई। अब ये एंगल्स मुझे सॉल्व करना आता है आई थिंक, ठीक है। तो थ्री थर्टी को मैं लिख सकता हूँ थ्री सिक्सटी माइनस थर्टी, एक ही बात है, three sixty minus thirty, same as it is मैं यहाँ पे भी लिख सकता हूँ, तो now find the coordinate. तो x is equal to क्या होगा, 5 cos 360 minus theta, 360 minus theta, 360 बोलता है नो चेंज, बट ये कौन सा क्वाड्रेंट है, ये फोर्थ क्वाड्रेंट। फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस पॉजिटिव, तो साइन भी चेंज नहीं होगा। 360 बोलते हैं नो चेंज, तो कॉस का कॉस रहेगा, तो 5 cos 30 degree. 5 cos 30 होता है root three by two, it means your answer is five root three by two. तो इसका एक्स कोऑर्डिनेट क्या निकला मेरा, ये निकला। सेम एज इट इज, मैं आपसे वाई कोऑर्डिनेट की बात करूं तो this is your 5 sine 360 minus theta, 5 as it is, 360 minus theta, fourth quadrant, fourth में साइन, फोर्थ में साइन क्या होता है, नेगेटिव, तो ये आएगा माइनस। साइन 360 बोलते हैं नो चेंज, मतलब साइन का साइन ही रहेगा, ये हो जाएगा sine 30, sine 30 is half, mean this is minus 5 into half, mean this become minus five by two. X coordinate positive आया, वाई कोऑर्डिनेट नेगेटिव आया, यही बोल रहा था। तो this is your x and y coordinate for this, ठीक है। तो ऐसे आप कोई भी निकाल सकते हो, ये जस्ट मैंने आपको बताया। तो मेरी parametric form क्या है, ये है। इस पर किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो उसकी हम बात करेंगे। तो अभी जस्ट मैंने आपको बताया कि this is your parametric form, but ये किसके लिए है, when your centre of the circle is origin. जब आपके सेंटर ऑफ the circle क्या होगा, ओरिजिन होगा, तब की मैं ये बात कर रहा हूँ, ठीक है, तब की ये बात कर रहा हूँ। तो ये थिंग हटा सकता हूँ, ये चीज़ समझ में आ गई। तो सिंपली आपको कुछ नहीं करना, अगर आपका किसी सर्कल का सेंटर क्या है, ओरिजिन है, then your formula is direct this, आपको थीटा और आर की वैल्यू पता होनी चाहिए, ठीक है। अब अगर आपसे मैं स्टैंडर्ड फॉर्म पूछूं, जब सेंटर जीरो होता है तो स्टैंडर्ड फॉर्म मेरी क्या होती है, x minus h whole square plus y minus k whole square is equal to r square. अगर एच और के, सेंटर का मतलब एच और के जीरो है, तो this become h x minus zero means this is your x square plus y square is equal to r square. इसका मतलब अगर ऐसी कोई इक्वेशन आपको मिलती है तो उसको डायरेक्ट देखते ही समझ में आ जाना चाहिए कि इसका सेंटर क्या होगा, that is simply zero comma zero, और रेडियस इसके सामने जो लिखी हुई है that is your radius. Simple है। तो ऐसी इक्वेशन जहां पे एक्स और वाई के कोएफिशिएंट ना दिखे आपको, तो इसका मतलब समझ जाओ कि इसका सेंटर क्या है, जीरो कॉमा जीरो होगा, ठीक है। तो this is your equation of a circle उस centre lie on the origin and the radius is r. आगे अभी इतना समझ में तो हो गया। तो अब मैं बोल रहा था कि मान लो मेरा सेंटर जो है ओरिजिन पे नहीं है तो क्या होगा, it's okay. मान लो मेरा सेंटर जो है ये सर्कल है मेरा, and again this your centre is here, let be this is h comma k, जैसे हम पहले बोलते थे। तो this is your parametric form of equation of a circle when your centre is at origin, ठीक है। अब यहाँ ओरिजिन पे सेंटर नहीं है और मैंने कोई भी एक रैंडम पॉइंट लिया यहाँ पे, और मैं आपसे पूछता हूँ कि एक्स वाई है, इसके कोऑर्डिनेट क्या होंगे इस फॉर्म में, ठीक है, किस फॉर्म में, parametric form में। तो let be this is the radius, तो रेडियस तो सेम रहेगी। ये मैंने लाइन ड्रॉ कर दी पैरेलल टू एक्स एक्सिस, ठीक है, यहाँ से फिर से मैंने परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया जैसे हमने पहले किया था। तो अब आप मुझे बताइए कि x किसके इक्वल होगा। अब ये x इस सेंटर के रिस्पेक्ट में नहीं है, x मेरा हमेशा ही ओरिजिन के रिस्पेक्ट में होता है, मतलब इसके रिस्पेक्ट में। तो एक्चुअली मैं अगर x को देखूं तो x मेरा कुछ यहाँ है, मतलब ये पूरी लेंथ मेरी x होगी, यस और नो, ये चीज़ पता है, बहुत बेसिक चीज़ है ये तो। अब अगर मैं यहाँ तक की बात करूँ तो क्या होगा, ये देखो, ये ध्यान से देखो, ये इस पॉइंट का x coordinate h है, तो इसका मतलब ये वाला जो डिस्टेंस है वो सिंपली मेरा क्या है, h है। अगर मुझे x निकालना है तो ये तो h हो गया, अब मुझे चाहिए सिर्फ ये वाला। अब ये वाला मैं कैसे निकाल सकता हूँ, तो भाई इसके लिए तो हम राइट एंगल ट्रायंगल पढ़ चुके हैं, अभी अभी हमने किया। अगर ये राइट एंगल है, ये r है और इसको मैंने थीटा बोल दिया, तो this become your r cos theta, जैसे मैंने पहले निकाला था। Same as it is, this height become your r sine theta. तो अगर आपसे मैं x coordinate पूछूं यहां से आपसे, तो x is equal to क्या होगा, this h plus this means this is r cos theta, तो r cos theta. तो दोनों में क्या चेंज आया, h मेरा पीछे वाले में जीरो था तो मैंने x is equal to r cos theta direct लिया गया। अब h की वैल्यू है तो वो मैंने पुट कर दी, मे बी पॉजिटिव नेगेटिव जो भी हो, doesn't matter. Same as it is अगर मैं k निकालूं तो k means y coordinate, तो फिर से अगर मैं यहां तक जाता हूं इस पॉइंट तक, तो यहां तक ये हाइट कितनी है, इसका y coordinate है k, तो k मुझे तो जाना है यहां तक, ये पूरा चाहिए, और ये मैंने निकाला r sine theta, it means k is sorry y is equal to k plus r sine theta. तो this is your parametric form of a circle, equation of a circle. ठीक है भाई, तो आप इसको याद रख लो, इसकी ज़रूरत नहीं है। ये सिर्फ स्टैंडर्ड, जहाँ पे सेंटर जीरो होगा वहाँ वर्क करेगी, ये हर जगह सेंटर जीरो भी होगा तो एच और के को जीरो रख दो, आपको यही मिल जाएगा फाइनली। तो सिर्फ आपको एग्जैक्टली अगर ये चीज़ याद है तो that's enough. तो this is your parametric form of equation of a circle, easy है। अब इस पर बेस देख लेते हैं दो क्वेश्चन, ठीक है, फिर उसके बाद बढ़ते हैं आगे। दो क्वेश्चन लिखे हैं मैंने, और ये आपके एक्सरसाइज 11.2 कहाँ से, एलिमेंट्स से मैं आपको करवा रहा हूँ, तो एलिमेंट्स के क्वेश्चन हैं। एक्सरसाइज 11.2 क्वेश्चन नंबर 10 तक हमारा हो चुका था। ये क्वेश्चन नंबर 11 के फर्स्ट दो पार्ट है, तो क्वेश्चन नंबर 11 का first part is this and the second part is this. अब बोला क्या इसने, इसने बोला है find the parametric equation of the following circle. इन दोनों सर्कल की मुझे क्या निकालनी है, पैरामेट्रिक इक्वेशन निकालनी है, ठीक है। तो कैसे निकाल सकते हैं, बहुत सिंपल है। अब देखो, मैंने आपको जो पैरामेट्रिक इक्वेशन बताई कि मेरे पास सेंटर होना चाहिए, मेरे पास रेडियस होनी चाहिए, तो मैं इक्वेशन निकाल सकता हूँ, और वो कोई भी इक्वेशन हो, किसी भी फॉर्म में हो, अगर ये चीज़ें हैं तो मैं निकाल सकता हूँ।
तो अब यहाँ पे क्या मैं इस सर्कल का सेंटर या रेडियस बता सकता हूँ? जी बिल्कुल बता सकते हैं। तो एक चीज़ मैंने आपको बताई थी कि जब भी equation of a circle आप देखो तो सबसे पहला मेरा ध्यान जाना चाहिए कि एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर वाले टर्म के आगे कोई भी कोफिशिएंट नहीं होना चाहिए, यानी इसका कोफिशिएंट वन होना चाहिए, जैसे कि यहाँ दिख रहा है आपको, बट यहाँ पे ऐसा नहीं है। तो सबसे पहला काम इसको वन बनाओ। कैसे बनाया जा सकता है? Dividing both side by four, four से डिवाइड करोगे you get here x square, here you get y square and is equal to nine by four. क्या चीज़ समझ में आ गई? यहाँ से फोर हटा दिया, फोर से डिवाइड करोगे फोर से फोर कैंसिल आउट, फोर से फोर कैंसिल आउट, यहाँ बचेगा नाइन बाय फोर। अब मैं इसको लिखता हूँ x square plus y square is equal to three by two whole square. क्या अब मैं इसका सेंटर रेडियस बता सकता हूँ? जी बिल्कुल बता सकते हैं। कैसे? मैंने थोड़ी देर पहले ही आपको बताया था कि अगर मुझे x square plus y square is equal to r square की फॉर्म मिलती है तो ये equation of a circle है? जी बिल्कुल है। लेकिन यहाँ पे क्या है, सेंटर जो होगा इस कंडीशन के लिए वो क्या होगा, जीरो कोमा जीरो, यानी ओरिजिन ही मेरा सेंटर होगा और रेडियस क्या होगी, this is your radius for this circle. तो ये कुछ इसी फॉर्म में है, यानी इस सर्कल की इक्वेशन में मेरा सेंटर क्या है, जीरो है। सेंटर क्या है, जीरो है। ठीक है, समझ में आ गया तो अच्छी बात है, नहीं आया तो जैसे हम स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं वैसे कर लो। तो इसको मैं लिख सकता हूँ x माइनस जीरो का whole square plus y minus zero का whole square is equal to three by two का होल स्क्वायर। ऐसे करते हैं क्योंकि एक्स वाले टर्म नहीं है, एक्स वाले टर्म नहीं है मतलब जीरो है, जीरो बाई टू करो तो जीरो मिलेगा। तो यहाँ से मुझे क्या मिला, सेंटर, और वी कैन से फर्स्ट हम लिखेंगे comparing, let be equation one, equation one with जो मेरी स्टैंडर्ड इक्वेशन है। मेरी स्टैंडर्ड इक्वेशन क्या है, x minus h whole square plus y minus k whole square is equal to r square. तो एच और के क्या होते हैं, सेंटर। तो यहाँ से सेंटर मुझे क्या मिला, centre is zero comma zero, the radius is three by two, r square होता है तो three by two whole square है। तो this is your radius, this is your centre. मुझे क्या चाहिए, मुझे इसकी parametric form चाहिए। तो parametric form क्या होगी, simply x is equal to क्या होता है, आर कॉस थीटा, ये parametric form होती है। और y is equal to क्या होता है, आर साइन थीटा। ये होती है मेरी parametric form, ये होती है। जस्ट पुट द वैल्यूज। तो x क्या है, मेरा जनरल पॉइंट है, तो क्या होगा, x is equal to the radius is three by two, तो मैंने लिख दिया थ्री बाई टू। और ये parametric form किसके लिए थी, जब सेंटर जीरो जीरो होता है। तो देखो इसका सेंटर जीरो जीरो है, इसलिए मैंने डायरेक्टली ये लिखा, अदरवाइज मैं एच वाली फॉर्म लिखता हूँ। Three by two cos theta. अब कुछ बोलेंगे थीटा की वैल्यू, अगर थीटा की वैल्यू होती तो फिर इक्वेशन कहाँ से बनती, थीटा कहाँ से कहाँ लाई करेगा, हम सब जानते हैं theta is lie between zero to two pi, zero से टू पाई के बीच में लाई करेगा। Same as it is y is equal to again three by two sine theta. और द नेक्स्ट क्वेश्चन में आप कुछ ऐसा ही करने वाले हो कि आपको कुछ ऐसा मिलेगा और यहाँ से आपको वापस यहाँ पहुँचना होगा, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ पहुँचना भी हम सीखेंगे, लेकिन एक बार हम इक्वेशन बनाना सीख लें। तो ये चीज़ समझ में आ गई, सिंपली कुछ नहीं करना, जो इक्वेशन गिवन होगी वहाँ से सेंटर निकालो, रेडियस निकालो, सेंटर रेडियस निकाली। अब ये मेरी parametric form है, जस्ट इसमें जो जो वैल्यूज है पुट कर दो, तो मेरे पास सिर्फ रेडियस है, मैंने पुट कर दी, that's it, क्योंकि सेंटर जीरो जीरो है, करने की जरूरत नहीं पड़ी। सेम एज इट इज वहाँ देखो, अब आप ये मेरी parametric form होगी, दैट इज योर आंसर, ये मेरा क्या है आंसर है इसका। यहाँ देखो अभी मेरी जनरल फॉर्म है, यहाँ से सबसे पहला काम मुझे इसका सेंटर निकालना आना चाहिए। तो जनरल फॉर्म से सेंटर कैसे निकालते हैं, एच और के दोनों कोएफिशिएंट है, क्या फॉर्मूले पढ़े हमने, इनके पढ़े हैं जी minus half into coefficient of x that is two, यानी एक्स कोऑर्डिनेट ऑफ सेंटर क्या होता है, माइनस हाफ से मल्टीप्लाई कर दो एक्स का जो कोएफिशिएंट है, तो this become your minus one. K coordinate क्या होगा, that is minus half into minus four, यानी वाई का कोएफिशिएंट को मल्टीप्लाई कर दो माइनस हाफ से, you get here two, it mean centre of the circle is minus one comma two. तो एच और के की वैल्यू मुझे मिल गई ये। अब मुझे क्या चाहिए, रेडियस। तो रेडियस के लिए फिर देखो ये निकालने के लिए मैं इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट कर सकता था, वहाँ से रेडियस मिल जाती, या फिर जब आपने जनरल फॉर्म से डायरेक्टली सेंटर निकाला है तो आपको पता होना चाहिए कि सेंटर रेडियस के लिए फॉर्मूला क्या होता है। तो रेडियस के लिए सिंपली होता है r is equal to root of h square plus k square minus c. Put the values. R मुझे फाइंड आउट करना है, रूट ऑफ एच क्या है भाई, एच इज माइनस वन, तो माइनस वन का स्क्वायर प्लस के क्या है, that is two, two square minus c, c क्या होता है, that is your constant, that is your minus four, with sign लिखना है सबको। R as it is root of minus one square is one, two square is four, minus four square is sixteen, ठीक है। और sorry not it is four square, minus minus that is plus four, ठीक है। Four plus four eight plus one nine, nine का रूट करोगे तो थ्री, यानी रेडियस क्या मिल गई थ्री। सॉरी मैंने स्क्वायर कर दिया था, वो नहीं हो। रेडियस है आपके पास, सेंटर है आपके पास, तो parametric form क्या होती है भाई, parametric form मेरी होती है x is equal to h plus r cos theta, और y कोऑर्डिनेट क्या होता है, y is equal to k plus r sine theta. Put the values, जो जो है पुट कर दो, वो आपकी इक्वेशन बन जाएगी। तो h की वैल्यू मैंने निकाली माइनस वन, तो this is your x is equal to minus one plus r निकाला मैंने थ्री, तो three cos theta. Same as it is y is equal to क्या हो जाएगा, k, k is two plus three sine theta. तो दिस इज योर क्या बन गई मेरी ये parametric form of this equation. Easy I think.
हो जाएगा, ठीक है। और नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। तो question number twelve just reverse है, ये गिवन होगा आपको ये निकालना है, ये गिवन होगा आपको ये निकालना है, ठीक है। तो दोनों बाय कंपैरिजन और डायरेक्टली आप कर सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो क्वेश्चन मैं वही उठा लेता हूँ एग्जैक्टली, ठीक है, इससे आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। बाकी मैं बोलूँगा कि ये दोनों क्वेश्चंस भी आप इन दोनों फॉर्म को लो और यहाँ से यहाँ पहुँचने की कोशिश करो, कैसे पहुँचोगे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का फर्स्ट पार्ट देखते हैं। फर्स्ट है find the equation of the following circle in Cartesian form, also find its centre and radius. तो मुझे गिवन है x is equal to half cos angle is five, uh, alpha and y is equal to half sin alpha. ये मुझे parametric form गिवन है और मुझे क्या बनानी है, कार्टेशियन फॉर्म बनानी है, यानी एक तरह से मुझे जनरल फॉर्म में कन्वर्ट करके देना है इसको। <clears throat> तो कैसे करोगे इसको करने के मेरे पास दो मेथड है, या तो मैं इसको स्टैंडर्ड इक्वेशन से कंपेयर कर लूँ या फिर मैं इसको डायरेक्टली भी कर सकता हूँ। मैं आपको दोनों मेथड करवाता हूँ कैसे। देखो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, साइन अल्फा कॉस अल्फा है, इस दोनों की वैल्यू अलग निकालता हूँ। तो हाफ उधर जाएगा, this become your two x is equal to cos alpha, two उधर जाएगा, this become two y is equal to sine alpha, ठीक है। अब मुझे कार्टेशियन इक्वेशन चाहिए, इसका मतलब मुझे एक्स और वाई की फॉर्म में चाहिए ना, कार्टेशियन प्लेन वाली एक्स और वाई की फॉर्म में इक्वेशन चाहिए, इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये कॉस अल्फा साइन अल्फा मुझे हटा देना है। तो इनको हटाने का पहला तरीका जो मैं बताने जा रहा हूँ वो सिंपल सा है। देखो एक आइडेंटिटी हमें आती है कि sine square theta plus cos square theta क्या होता है, that is equal to होता है वन। तो बस यही करना है। मैं क्या करूँगा, स्क्वायरिंग, लेट भी इसको इक्वेशन वन बोल देता हूँ, इसको इक्वेशन टू बोल देता हूँ, squaring and adding equation one and two. मैं पहली दो इन दोनों इक्वेशन को क्या करता हूँ, पहले स्क्वायर करूंगा एंड then add करूंगा, स्क्वायरिंग एंड एडिंग। इसका स्क्वायर करोगे क्या मिलेगा, that is your four x square is equal to, इसका करोगे तो सॉरी साथ में ऐड भी करना है, तो स्क्वायर करना है और ऐड करना है। इसका स्क्वायर करो टू एक्स स्क्वायर और लेफ्ट हैंड साइड में मैं लेफ्ट हैंड साइड ऐड करूंगा, तो इसका स्क्वायर करोगे प्लस फोर वाई स्क्वायर। क्या ये चीज़ समझ में आई? दोनों का स्क्वायर कर दिया फिर ऐड कर दिया इज इक्वल टू, राइट में राइट करोगे तो this become your cos square alpha plus sine square alpha. ये क्या होता है भाई, वन। तो it mean this is four x square plus four y square is equal to one. This is your equation of the circle. ये क्या है मेरी इक्वेशन ऑफ द सर्कल। समझ में आ गया? अब सेकंड मेथड बताता हूं मैं इसका, ठीक है।
ये मेरे पास इक्वेशन है। तो अब यहाँ से मुझे डायरेक्टली दिख रहा था कि मेरी स्टैंडर्ड फॉर्म क्या थी इसकी, parametric form में स्टैंडर्ड फॉर्म क्या थी, तो वो ये थी कि x is equal to r cos theta and y is equal to r sin theta. ये मेरी स्टैंडर्ड फॉर्म थी। तो मैं सिंपल सा लिखूंगा comparing that this equation 1, this equation 2, और ट्राई करना कभी भी जब भी हम कंपेयर करते हैं तो ट्राई करो पहले मैं उसको उसी फॉर्म में जाके लिख दूं, जैसे हम स्टैंडर्ड इक्वेशन का करते थे। एनसीईआरटी स्टार्टिंग एक्सरसाइज स्टार्ट की थी, वहाँ से मैं क्या करता उसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लेके आता था x minus h whole square की फॉर्म में, तो वैसा ही यहाँ कुछ होना चाहिए। तो ये ऑलरेडी ही वैसी फॉर्म है मेरी, ठीक है। तो comparing equation 1 and 2 with this, इनके साथ मैं अगर कंपेयर करूंगा तो मुझे क्या मिलेगा वो देखो। तो ये था एक मेथड जो मैंने आपको करवा दिया है पहले, ठीक है। अब इसको भूल जाओ, दूसरा तरीका इसको करने का, ठीक है। इसमें कई बार बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि थीटा सेम नहीं है, आर सेम नहीं है, ये वो, तो यहाँ पे देखो सारी चीज़ें सेम है इसलिए मैं बता रहा हूँ, अदरवाइज ये मेथड प्रेफर करो, इट्स ओके। तो इसके साथ कंपेयर करने से मुझे क्या मिलता है, मुझे सिंपल सा दिख रहा है कि आर की वैल्यू तो हाफ है, बट ये दोनों सेम होनी चाहिए, ये भी ध्यान रखना, ठीक है। तो आर की वैल्यू क्या मिल रही है कि r is equal to half होगा, आर की वैल्यू क्या है, हाफ है, बाकी चीज़ें तो कुछ करना ही नहीं है। तो सिंपली are की वैल्यू अगर हाफ है तो मैं क्या कर सकता हूँ, आर मिल गया हाफ, सेंटर क्या है यहाँ पे, इस इक्वेशन से सेंटर क्या मिल रहा है आपको। अब मुझे यहाँ सिंपली दिख रहा है कि h comma h and k both are equal to क्या होगा, जीरो होगा, बोथ इक्वल टू क्या होगा, जीरो होगा। अदरवाइज या फिर इसको ऐसे लिखने की बजाय अगर आप पूरा लिखोगे, यानी इसको मैं h plus r cos theta और k plus r sine theta की फॉर्म में लिखूं, तो यहाँ से आपको एग्जैक्टली पता लग रहा होगा एक्स वाई के कॉफिशेंट हमेशा वन होने चाहिए इस कंडीशन के लिए। एच और के और इसके साथ कंपेयर करो, यहाँ एच और के है ही नहीं, मतलब क्या है, जीरो जीरो है। रेडियस क्या दिख रही है इसके साथ कंपेयर करने से, that is half. तो एच के और आर तीनों चीज़ें हैं मेरे पास। नाउ द इक्वेशन is, अगर मेरे पास सेंटर है, मेरे पास रेडियस है, तो इक्वेशन मुझे पता है क्या होती है, x minus h whole square plus y minus k whole square is equal to r square. Put the values, h है जीरो, के है जीरो, आर है half. X minus zero is x, this is your x square plus y square is equal to one by two square means one by four. Four को इधर ले आओ, this become your four x square plus four y square is equal to one. That's your equation, ठीक है। तो अल्टीमेटली दोनों में कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्वेश्चन करने का, इस तरीके से करो या फिर इससे करो, डजेंट मैटर, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं आज का, इसको हटा दूं और दोनों ही मेथड से बता दूंगा मैं वो भी। तो last one is x is equal to a plus r cos theta.
and y is equal to b plus r sin theta, I think. या ठीक है, तो सेम मेथड है, सेम तरीके से आप कर सकते हो इसको। जैसे मैंने फर्स्ट मेथड बताया, सेकंड मेथड बताया, कंपेयर करके कर सकते हो आप, और विदाउट कंपेयरिंग भी आप इसको कर सकते हो। ठीक है, तो विदाउट कंपेयरिंग करते हैं, तो उसके लिए क्या करोगे, साइन थीटा और कॉस थीटा को अलग कर लो, बाकी सब चीज़ें दूसरी तरफ ले जाओ। ए उधर जाएगा तो this become your x minus a is equal to r cos theta. ये आर भी उधर जाएगा तो डिवाइड बाय are हो जाएगा, that is your equation number 1। यहाँ से साइन निकालते हैं, this become Y, B इधर जाएगा तो y minus b, r multiply में divide by r is equal to sine theta, equation number 2। Now squaring and adding both side, इसको स्क्वायर और ऐड करो तो x minus a whole divide by r का स्क्वायर मैंने किया, plus y minus b whole divide by r का स्क्वायर मैंने किया, is equal to cos square theta plus sine square theta. चीज़ें समझ में आई भाई? पहले स्क्वायर करना है फिर ऐड करना है। ठीक है, तो इसको मैं लिख सकता हूँ x minus a whole square divide by r square plus y minus b whole square divide by r square is equal to cos square theta plus sine square theta, that is 1। R square दोनों से एलसीएम आ सकता है और बाहर निकल सकते हैं, तो आर स्क्वायर को ले जाओ इधर, बाकी जो बचा x minus a whole square plus y minus b whole square is equal to r square. तो ये मेरी है स्टैंडर्ड फॉर्म, लेकिन मेरा आंसर कभी भी स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं मिलता, मुझे इसको एक्सपेंड करना पड़ेगा, जनरल फॉर्म में आंसर मिलेगा। तो this is your x square plus a square minus two a x, same as this become y square plus b square minus two b y is, और आर स्क्वायर इधर ले आओगे तो माइनस का r square whole equal to 0। अब स्टैंडर्ड कर देते हैं x square plus y square पहले, फिर एक्स वाले टर्म, फिर वाई वाले term, and then constant term means plus a square plus b square minus r square whole equal to 0. That's your final answer for this equation. Easy. Sin को उसको एक तरफ करो, स्क्वायर करो, ऐड करो, सॉल्व करो, you get your answer. This is the first method. Second method, comparing this equation 1 and 2, इसको 1 और 2 बना लो अब, और इसको कंपेयर कर लो इसके साथ। इसके साथ कंपेयर करने से मुझे क्या मिलता है, एक्स वाई के कोएफिशिएंट 1 होने चाहिए, दोनों में 1 है, इट्स ओके। ए और बी, यहाँ से मुझे मिलता है कि h is equal to a होगा, k is equal to b होगा, मिल गया। और कॉस थीटा साइन थीटा के साथ आर होता है, तो यहाँ पे आर ही है, तो रेडियस मेरी पहले रेडियस दी हुई है। ठीक है भाई, सेंटर आपके पास ये है, रेडियस आपके पास है। स्टैंडर्ड फॉर्म क्या बोलती है, मैं वैल्यूज कहाँ पुट करूँगा, सीधा स्टैंडर्ड फॉर्म में, it means something like that. मैं यहाँ से सीधा यहाँ चला जाऊँगा। तो comparing this with this you get here this, और बीच वाला ये स्टेप आपका हट के डायरेक्टली आप कहाँ पहुँचोगे, इस वाले स्टेप पे। X minus h, h is your a, y minus k, y k is your b and equal to r square. Solve this and you get the same answer.
हो गया। तो ये थी मेरी parametric form. इसके बाद आपका सर्कल कंप्लीट है। सर्कल में कुछ एक्स्ट्रा नहीं बचा है, अब जितना हम मैक्सिमम कर सकते थे हमने किया, मैक्सिमम क्वेश्चंस किए। किसी को कोई डाउट हो कमेंट करो, ठीक है, और that's it. Okay, thank you.